हेलो फ्रेंड्स, आज मैं BPSC के पेपर टू का एक क्वेश्चन जो साठवीं बासठवीं BPSC में पूछा गया है वो लेकर आपके समक्ष आया हूँ। क्वेश्चन है, बिहार की राजनीति में राज्यपाल की शक्तियों और वास्तविक स्थिति का वर्णन कीजिए। तो अब हम लोग जानेंगे कि इस प्रश्न का उत्तर हम कैसे देंगे। सबसे पहली बात परिचय। तो राज्यपाल के बारे में थोड़ा सा लेआउट बताना है जो कि संविधान में दिया गया है। उसके बाद पहला पार्ट का क्वेश्चन राज्यपाल की शक्तियाँ, उसको पार्ट वन में बताएंगे। फिर दूसरी पार्ट में वास्तविक स्थिति क्या है राज्यपाल का राज्यों में, उस पर हम डिस्कस करेंगे। फिर अंत में निचोड़ निष्कर्ष को हम समापित करेंगे। तो हम पहला पार्ट जो परिचय है वो पहले लिखेंगे। परिचय में पहले हम लिखेंगे, राज्यपाल राज्य का संवैधानिक और कार्यपालिका का प्रधान होता है। राज्यपाल का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेकर अनुच्छेद एक सौ बासठ तक किया गया है। राज्य का समस्त प्रशासन राज्यपाल के नाम से चलाया जाता है। राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा पाँच वर्षों के लिए किया जाता है, परंतु भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ छप्पन के अनु, अनुसार राज्यपाल का कार्यकाल राष्ट्रपति के प्रसार पर्यंत होता है। ये इंट्रोडक्शन हुआ राज्यपाल के बारे में, जो आप अच्छे तरीके से इसको लिख सकते हैं। उसके बाद अगर हम पार्ट वन का बात करें राज्यपाल की शक्तियाँ, तो हम पहले मुख्य बिंदु पांच राज्यपाल का शक्तियाँ, जैसे कि कार्यपालिका संबंधी शक्तियाँ, तो इसमें मैं बुलेट पॉइंट के थ्रू आप इसको डिटेल में थोड़ा सा लिख सकते हैं। सबसे पहले अगर हम कार्यपालिका संबंधी शक्तियां राज्यपाल का देखें तो उसमें है पहला नंबर राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति, दूसरा उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की सलाह पर करती है, तीसरा विधानसभा के एक सदस्य का मनोनयन, चौथा विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या का एक बटा छह सदस्यों की नियुक्ति, और पांचवा राज्य के महाधिवक्ता और राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति। ये कार्यपालिका संबंधी शक्तियां हैं जो मैंने बुलेट पॉइंट के थ्रू बताया।
दूसरा, वैधानिक शक्तियां। राज्य विधानमंडल का सत्र बुलाना, सत्रावसान करने और विधानसभा के विघटन करने का अधिकार। दूसरा, धन विधेयक और अनुदान मांगों को सिफारिश करने का अधिकार। तीसरा, विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक अधिनियमों को राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद भी प्रभावी किया जा सकता है। चौथा, विधानमंडल के किसी सदस्य के आयोग संबंधी किसी विवाद का अंतिम निर्णय राज्यपाल द्वारा चुनाव आयोग के सलाह पर। पांचवा, राज्यपाल को राज्य के विषयों पर अध्यादेश जारी करने का अधिकार। तीसरा, हम वित्तीय शक्तियां डिस्कस करेंगे राज्यपाल का, जिसमें कि पहला है धन विधेयक <clears throat> राज्यपाल के सिफारिश के बाद ही पेश किया जाता है। दूसरा बात करें तो राज्यपाल की अनुमति से राज्य की आकस्मिक निधि से व्यय। तीसरा, राज्यपाल के अनुनय मांगों की सिफारिश करने का अधिकार। चौथा, वार्षिक बजट विधानमंडल से राज्यपाल पेश करवाते हैं। उसी प्रकार अगर हम चौथा पॉइंट बात करें तो न्यायिक शक्तियां, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति एवं प्रोन्नति। दूसरा, किसी व्यक्ति को दिए गए दंड को कम या माफ कर सकते हैं। तीसरा, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति में राज्यपाल राष्ट्रपति राज्यपाल से सलाह लेते हैं। चौथा, राज्य में राष्ट्रपति शासन के दौरान प्रशासनिक बागडोर राज्यपाल के अधीन हो जाता है। अगर हम पांचवा पॉइंट डिस्कस करें राज्यपाल की शक्ति, तो विवेकाधिकार की शक्ति होती है। इसमें भी हम दो बुलेट पॉइंट को डिस्कस करेंगे। पहला है, आम चुनाव के बाद त्रिशंकु विधानसभा होने पर राज्यपाल अपने विवेक से किसी भी दल के नेता को मुख्यमंत्री बनाने के लिए आमंत्रित करते हैं। दूसरा पॉइंट अगर डिस्कस करें विवेकाधिकार में, तो राज्यपाल राष्ट्रपति को भेजे जाने वाले संदेश में स्वविवेक का प्रयोग करता है। अब मैंने पांच पॉइंट, जो पांच शक्तियां, जो महत्वपूर्ण शक्तियां हैं राज्यपाल का, वो मैंने डिस्कस किया। पहला डिस्कस किया कार्यपालिका संबंधी शक्तियां, दूसरा वैधानिक शक्तियां, तीसरा वित्तीय शक्तियां, चौथा न्यायिक शक्तियां और पांचवा विवेकाधिकार। अब इसको संक्षिप्त में इसको निष्कर्ष निकालेंगे और लिखेंगे। उपयुक्त तथ्यों को देखते देखने से यह प्रतीत होता है कि राज्यपाल की शक्तियां असीमित हैं। राज्य का कोई भी कार्य राज्यपाल के बिना की अनुमति से नहीं किया जा सकता, परंतु वास्तव में बिहार के राज्यपाल की शक्तियां सीमित है। जिस प्रकार केंद्र में नाममात्र का कार्यपालिका प्रमुख राष्ट्रपति होता है, वास्तविक अर्थों में कार्यपालिका अधिकार राज प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद के पास होती है, जो सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी होती है।
ठीक इसी प्रकार बिहार में नाममात्र की कार्यपालिका का प्रमुख राज्यपाल होता है, जबकि वास्तविक अधिकार मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद के पास होती है, जो सामूहिक रूप से राज्य विधायिका के प्रति जिम्मेदार होता है। अब हम पहले पार्ट को कंप्लीट कर दिए हैं, अब दूसरा पार्ट को लेकर हम इसमें लिखेंगे वास्तविक स्थिति राज्यपाल का क्या है। बिहार में राज्यपाल के काम करने का ढंग राज्य की राजनीति स्थिति पर निर्भर करता है। सामान्य समय में जब राज्य में बहुमत वाली स्थायी सरकार होती है, तब वह नाममात्र का प्रमुख होता है। लेकिन असामान्य परिस्थितियों में जब राज्य में राजनीतिक अस्थिरता होती है, तब वह महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि उसके पास अनुच्छेद 361 के तहत विशेष विवेकाधिकार होते हैं, जिनका इस्तेमाल राज्यपाल केंद्रीय सरकार के निर्देशानुसार मनमाने ढंग से करता है। मिसाल के तौर पर उन्नीस सौ निन्यानवे में केंद्र की वाजपेयी सरकार के निर्देशानुसार बिहार के राज्यपाल सुंदर सिंह भंडारी द्वारा बिना ठोस आधार के राबड़ी सरकार को बर्खास्त कर राष्ट्रपति शासन लगाना। दूसरा, उन्नीस सौ दो हज़ार पाँच में राज्यपाल बूटा सिंह द्वारा किसी पार्टी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित न करना। तीसरा, मनमाने निर्णय लेने लेकर राज्य में संवैधानिक संकट खड़ा करना। चौथा, 2017 में राज्यपाल केसरी नाथ त्रिपाठी द्वारा केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के निर्देशानुसार काम करना और लालू प्रसाद की सबसे बड़ी पार्टी आरजेडी को सरकार बनाने का मौका न देना जैसे अनेक मिसाल है जो दर्शाता है कि बिहार के राज्यपालों की भूमिका राजनीतिक निहितार्थ से ओतप्रोत रहते हैं। अब हम निष्कर्ष की ओर चलते हैं और निष्कर्ष में हम लिखेंगे, इस प्रकार बिहार के राज्यपाल के काफ़ी पास काफ़ी शक्तियाँ हैं, परंतु उसका प्रयोग वह केंद्र के निर्देशानुसार अथवा मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद की सलाह पर करता है। वह राज्य का प्रमुख व केंद्र के प्रतिनिधित्व में नाफा नुकसान के हिसाब से केंद्र व राज्य के बीच में कभी सेतु तो कभी खाई का काम करता है। तो हमने आज साठवीं बासठवीं में जो BPSC में पूछे गए क्वेश्चन को मैंने डिस्कस किया। इसमें बस की पॉइंट जो मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इसमें परिचय राज्यपाल का लिखना है, फिर राज्यपाल की शक्तियाँ, फिर वास्तविक स्थिति में दो तीन एग्जाम्पल को दर्शाना है, उसके बाद निष्कर्ष को लिखना है। चलिए फ्रेंड, अब दूसरे क्वेश्चन के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए thank you and have a nice day.